सो फ्रेंड, आज इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस बता दूंगा किस तरह से एक आईडी लेकर आप घर बैठे बैठे महीने में 20 से 30 हज़ार तक कमा सकते हो, क्योंकि एक ही आईडी में आपको मिल जाएगा पैन एप्लीकेशन आईडी, जहां पे आप न्यू PAN card apply कर सकते हो या फिर पैन कार्ड को करेक्शन कर सकते हो। सही दोस्तों, पैन फाइंड सर्विस मिल जाएगा। जिस कस्टमर को पैन कार्ड खो चुका है, आधार नंबर से उस पैन नंबर को फाइंड करना, उसके बाद फिर से उस पैन को अप्लाई करना, पूरा प्रोसेस एक ही आईडी में आपको मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों, एक ही पोर्टल में आपको मिल जाएगा IRCTC agent ID. आपको ट्रेन टिकट काटने के लिए आपको अलग से कोई एजेंट आईडी नहीं लेना होगा, इसी आईडी के थ्रू आप IRCTC agent ID मिल जाएगा, वहाँ पे भी आप registration कर सकते हो एक ही पोर्टल में। साथ ही दोस्तों, लोन आप आज का डेट में बहुत सारा क्लाइंट है, अगर आपका शॉप है तो पता चल जाएगा आज का डेट में लोन का बहुत ही ट्रेंड है, हर किसी को लोन चाहिए, तो इस पोर्टल के थ्रू आप कस्टमर के लिए लोन भी अप्लाई कर सकते हो। साथ ही दोस्तों, आपको एक अच्छा खासा कमीशन भी मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों, फिनेंशियल एक सर्विस है जो कि डीमैट अकाउंट ओपन करवाना, जहाँ पे कस्टमर के लिए डीमैट अकाउंट ओपन करा सकते हो एंड वहाँ पे भी अच्छा खासा अर्निंग मिल जाएगा। सो एक ही पोर्टल में इतना सर्विस मिल जाएगा। मैं कोशिश करूँगा हर एक वीडियो में इस पोर्टल के ऊपर डिटेल्स में वीडियो बात करूंगा, क्योंकि एक ही वीडियो में अगर सभी सर्विस को मैं इंक्लूड कर दूंगा तो वीडियो का लेंथ बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा। सो आज इस वीडियो में बता दूंगा किस तरह से इस आईडी को आपको लेना होगा एंड इस आईडी लेने के बाद इस आईडी के थ्रू किस तरह से आप new PAN card customer के लिए अप्लाई कर सकते हो, जहाँ पे वो अच्छा कमीशन भी आपको दिया जाएगा। सो कंप्लीट जानकारी इस वीडियो देने के लिए आपको वीडियो पूरा एंड तक जरूर देखना होगा। उसके बाद इंटरेस्ट हो तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, वहाँ पे कांटेक्ट करके इस आईडी को परचेज कर सकते हो।
सो फ्रेंड, मैं ई केंद्रा का जो पैन पोर्टल है जो मैं लॉगिन कर लिया था डेस्कटॉप में, तो इस तरह से सबसे पहले डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा जहाँ पे हर सर्विस यहाँ पे दिख जाएगा। तो मुझे न्यू पैन कार्ड बनाना है, वो भी NSDL से, क्योंकि ये NSDL and UTI दोनों पैन कार्ड भी बन सकता है। तो मैं आपको NSDL दिखा दूंगा। इसमें इंस्टेंट पैन का जो ऑप्शन है, सिंपल इंस्टेंट पैन में करना है क्लिक। उसके बाद एक न्यू विंडो ओपन होगा जहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन कस्टमर का देना होगा। सबसे पहले है कस्टमर किस टाइप का पैन कार्ड बनाना चाहता है, इंस्टेंट पैन कार्ड, जो पैन कार्ड अप्लाई करोगे दो घंटा के अंदर अंदर वो पैन कार्ड रिएक्ट हो जाएगा एंड रजिस्टर्ड ईमेल में वो पैन कार्ड आ जाएगा। सेकेंड है e sign scan based PAN. इस इस e sign scan based PAN में अगर पैन अप्लाई करो जहाँ पे कस्टमर का फोटो एंड सिग्नेचर को आप मैनुअली अपलोड कर सकते हो। और इंस्टेंट पैन में कस्टमर का आधार कार्ड का फोटो आ जाता है एंड सिग्नेचर नहीं आता है, बाद में सिग्नेचर करना पड़ता है जब पैन कार्ड मिल जाए तो, ठीक है। उसके बाद जो ऑप्शन है सिलेक्ट पैन के अंदर, जहाँ पे दो टाइप है, पैन 49 ए मतलब new PAN card and PAN correction C S A. तो अगर आपको पैन कार्ड करेक्शन करना है, आपको सी एस ए में जाना है, तो मुझे न्यू पैन कार्ड बनाना है, तो फर्स्ट ऑप्शन 49 ए को मैं चूज किया था। उसके बाद है आपको पैन कार्ड ईमेल में चाहिए सिर्फ, नहीं आपको फिजिकली बाई पोस्ट में आपको घर तक आना भी चाहिए, तो मुझे फिजिकल चाहिए तो वो चूज किया था। देन कस्टमर का first name, last name and middle name जो आधार कार्ड में है सेम डिटेल्स आपको यहाँ पे डालना होगा। साथ में date of birth, date, month and year इस फॉर्म में डालना होगा एंड जेंडर को आपको सिलेक्ट कर लेना है एंड टर्म्स को एक्सेप्ट करके सबमिट करना है। तो यहाँ पे नाम, date of birth and gender बिल्कुल सही देना होगा। आधार कार्ड के साथ अगर डेटा मिसमैच होगा तो ये रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है। टर्म्स को एक्सेप्ट करने के बाद करना है सबमिट। तो सबमिट करने के बाद आपको ई केंद्र से ये NSDL का जो ऑफिशियल साइट है यहाँ पे आपको रिडायरेक्ट किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे NSDL में आपका लोकेशन को अलाउ करने के लिए परमिशन पूछेगा, सिंपली आपको लोकेशन को अलाउ कर देना है। इसलिए I agree में क्लिक करना है। तो क्लिक करो तो ऊपर में लोकेशन अलाउ का ऑप्शन आएगा जिसको अलाउ करना है। उसके बाद यहाँ पे आपका रजिस्टर्ड मोबाइल में ओटीपी को रिसीव करवाना है। इसलिए यहाँ पे देखो एक गाइडलाइन, न्यू गाइडलाइन आ चुका है। सबसे पहले UTI में जैसे कि सेल्फ registration करना पड़ता है, NSDL में भी सेल्फ registration करना पड़ता है। जो registration करोगी तो उसका मोबाइल नंबर डाल के ओटीपी वेरीफाई करना होगा। अगर आपका सेल्फ registration नहीं है तो रजिस्टर नाउ का जो बटन है ऊपर में, इसमें क्लिक करके आपको सेल्फ registration करना है, जिसका ऑलरेडी डिटेल्स वीडियो मेरे चैनल पे ऑलरेडी है जो आप देख सकते हो। तो मेरा ऑलरेडी registration है तो मुझे मोबाइल नंबर को डालना होगा एंड सबमिट करना होगा। अच्छा, मोबाइल में जो भी ओटीपी आएगा उसको फिल करके मुझे वेरीफाई करना है, तो मुझे वो एक्सेस मिल जाएगा पैन कार्ड apply करने का, ठीक है। तो अगर आपका सेल्फ registration नहीं है NSDL में तो वन टाइम आपको registration करना होगा, वो वन टाइम ही प्रोसेस है। उसके बाद जितना बार आप एप्लीकेशन करोगे बस आपका मोबाइल नंबर एंटर करके ओटीपी को रिसीव करना होगा एंड सबमिट करना है। तो इसी प्रकार में आपको काम करना होगा, चाहे UTI हो चाहे NSDL में है, सेम दोनों पोर्टल में, दोनों कंपनी में सेम कंडीशन यहाँ पे है, जो कि ITD डिपार्टमेंट का ये रेगुलेशन है। Then e sign PAN new बोलकर एक विंडो ओपन होगा, जहाँ पे आपका NSDL का BPSA ID आपको शो हो जाएगा, जो हमारे तरफ से आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक registration फॉर्म आएगा कस्टमर का, जो कि साइज से फिल करना होगा एंड सबमिट करना होगा। ये बहुत ही आसान है, आपको आपको बता देता हूँ कि इस तरह से फॉर्म को फिल करना है NSDL में, ठीक है। मुझे लगता है UTI से भी अच्छा है NSDL में, ठीक है। बट इसका एक एडवांटेज है, एक डिसएडवांटेज है। UTI में भी एक एडवांटेज है, एक डिसएडवांटेज है। तो सबसे पहले यहाँ पे कस्टमर का जो आधार नंबर है, उस आधार नंबर को यहाँ पे तीनों बॉक्स में 12 बिट का फिल करना होगा, ठीक है। उसके बाद नेम एज पर आधार, आधार में जो नाम है उस फुल नेम को सही से फिल करना है। उसके बाद टाइटल, तीन टाइटल है श्री श्रीमती एंड कुमारी। तो कस्टमर का अकॉर्डिंग आपको टाइटल चूज करना है। देन कस्टमर का first surname and last name डालना होगा। देन फर्स्ट नेम अगर मिडिल नेम है तो डालना होगा। जेंडर चूज करना होगा, डेट ऑफ बर्थ देना होगा। उसके बाद यहाँ पे जो फिल करोगी बिल्कुल आधार डेटा होना चाहिए, आधार के साथ मिसमैच होगा तो ये एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगा, पैन नहीं बनेगा। उसके बाद टर्म्स को एक्सेप्ट कर देना है, इस बॉक्स में आपको टिक करना है, सिलेक्ट करना है। उसके बाद सबमिट का जो बटन है सिंपल सबमिट में करना है क्लिक। तो जब सबमिट में क्लिक करोगी तो एक न्यू विंडो ओपन हो जाएगा, ठीक है, जहाँ पे एप्लीकेशन इंफॉर्मेशन यहाँ पे कुछ दिख जाएगा। जो कुछ इंफॉर्मेशन यहाँ पे प्री फिल्ड रहेगा, जो पहले फिल किया था वो यहाँ पे दिख जाएगा। सबसे पहले वो चार पा, पांच स्टेप कंप्लीट करना होगा, applicant details, parent details, Aadhaar details, AO code and documents details, ठीक है। कहीं भी किसी प्रकार में आप इसको सेव भी कर सकते हो इस फॉर्म को, ठीक है। तो यहाँ पे प्री फिल्ड कुछ डिटेल्स है, जैसे कि आधार नंबर है, नेम है, एप्लीकेशन टाइप है, सब कुछ है। यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, बस नीचे जो ऑप्शन है आपका कोई आदर्श नाम पे जाना जाता है क्या, इसको आपको हमेशा नो करना है, येस बिल्कुल भी मत करना, मतलब आपका एक ही नाम है, कोई दूसरा नाम आपका नहीं है, ठीक है। तो नो पे सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद एड्रेस सब कुछ यहाँ पे प्रीफिल्ड रहेगा, तो आपको करना है नेक्स्ट। तो नेक्स्ट जब करोगे तो यहाँ पे पेरेंट डिटेल्स को डालने बोलेगा। तो यहाँ पे कस्टमर का फादर्स नेम चाहिए पैन कार्ड में या मदर्स नेम चाहिए, वो आपको चूज करना होगा। सबसे पहले देखो यहाँ पे येस एंड नो का बटन है, अगर फादर्स नेम चाहिए तो नो करना है, अगर मदर्स नेम चाहिए तो येस करना है। तो मेरे केस में फादर्स नेम ने चाहिए, इसे नो पे सिलेक्ट किया था। उसके बाद कस्टमर का जो फादर्स नेम है उसका जो लास्ट नेम पहले देना होगा, देन फर्स्ट नेम, अगर मिडिल नेम है तो देना होगा, ठीक है। तो ये कस्टमर के ये आधार कार्ड के साथ मैच नहीं होगा तभी चलेगा। बहुत कस्टमर का आधार में फादर्स नेम नहीं होता है, हस्बैंड का नेम होता है। तो यहाँ पे आप सही स्पेलिंग से फादर्स नेम को डालना होगा, दोबारा री एंटर फादर्स नेम भी करना होगा। अगर यहाँ पे येस करो तो फादर्स नेम का बॉक्स हट जाएगा, तो ओनली मदर्स नेम को फिल करना होगा। अगर नो करो तो फादर्स नेम डालना होगा, मदर्स नेम नहीं लगेगा। अगर मदर्स नेम चाहिए तो mother's name, last name, first name, middle name है तो देना होगा एंड कंफर्म करना होगा फिर से री एंटर मदर्स नेम करके एंड सेम डिटेल्स यहाँ पे भी डालना है, ठीक है। सब कुछ डालने के बाद यहाँ पे देखो पेरेंट्स नेम यहाँ पे आ चुका है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट के बटन है, सिंपल नेक्स्ट बटन में करना है क्लिक, ठीक है। तो नेक्स्ट करने के बाद फादर्स नेम को मैं चूज किया था क्योंकि पैन कार्ड में कस्टमर का फादर्स नेम ही आएगा, मदर्स का नेम नहीं आएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे देखो सबसे पहला ऑप्शन है where physical PAN card is required, बिल्कुल मुझे फिजिकल पैन कार्ड चाहिए तो येस करना होगा, जो पहले से सिलेक्ट किया था। देन है सोर्स ऑफ इनकम, कस्टमर का जो इनकम है उसका सोर्स क्या है। अगर वो सैलरी मिलता है तो सैलरी, अगर बिजनेस करते हैं तो बिजनेस। तो मेरे केस में एक हाउस वाइफ है तो कोई इनकम नहीं है तो नो इनकम किया था।
उसके बाद कस्टमर का एक मोबाइल नंबर यहाँ पे पूछेगा, तो मोबाइल नंबर ईमेल आईडी मैं पहले से इंटर किया था तो वो ऑलरेडी प्रीफिल्ड यहाँ पे आ चुका है, कुछ भी नहीं करना है। उसके बाद ये एड्रेस ऑफ कम्युनिकेशन, जहाँ पे रेसिडेंस आपको चूज करना है। उसके बाद कस्टमर का जो एड्रेस है, आधार में जो एड्रेस है उस एड्रेस को यहाँ पे फिल करना है। सबसे पहले ब्लॉक नेम है, देन है विलेज, देन पोस्ट ऑफिस, ठीक है, then sub district, then town city और डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, देन कंट्री नेम। उसके बाद है यहाँ पे ये सब साइड साइड डिटेल्स आपको आधार में मिल जाएगा, ठीक है। तो आधार के आधार डेटा हिसाब से यहाँ पे आपको फिल करना है। उसके बाद कंट्री नेम इंडिया चूज करना है, ठीक है। तो कंट्री नेम देने के बाद यहाँ पे स्टेट आपको चूज करना है, तो जो भी स्टेट हो सिलेक्ट है वो चूज करना है। उसके बाद एरिया का pin code and zip code को छोड़ दीजिए, ठीक है। सब कुछ फिल किया था। यहाँ पे जो ऑफिस एड्रेस है यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, इसको रहने दीजिए। उसके बाद है अपॉइंटिंग रिप्रेजेंटेटिव एसेस, तो यहाँ पे आपको नो करना है अगर मेजर पैन है, अगर जिस कस्टमर का उम्र 18 से कम है, जिसका माइनर पैन कार्ड बोला जाता है, उस केस में येस करना होता है। तो मुझे नो करना है एंड नेक्स्ट करना है। उसके बाद वेरी मच इंपॉर्टेंट है area code, AO type, range code and AO number. इसको आपको अगर पता नहीं है तो आपको यहाँ पे सर्च करना है, अगर पता है तो आप मैनुअली यहाँ पे एंटर कर सकते हो। तो सर्च करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा, आपको इंडियन सिटीजन को चूज करना होगा, देन कस्टमर का जो स्टेट में बिलोंग करता है उस स्टेट को चूज करना होगा एंड जो सिटी में बिलोंग करता है उस सिटी को चूज करना होगा। जब आप स्टेट एंड सिटी को चूज कर लेंगे तो ऑटोमेटिक उस सिटी का जितना भी कोड है, जिन वो कोड का लिस्ट आपको नीचे शो हो जाएगा, उसका लिस्ट आ जाएगा। तो कोई भी एक कोड को आप चूज कर सकते हो, जब सिलेक्ट करोगे तो ऊपर में वो ऑटोमेटिक फील्ड हो जाएगा। बहुत सारा कोड है यहाँ पे, ठीक है। कोई भी एक आपका सिटी नियरेस्ट कोई भी कोड है जिसको आप सिलेक्ट कर सकते हो, जो कोड को सिलेक्ट करना है उसको आप क्लिक करोगी तो वो यहाँ पे आ जाएगा। तो मेरे केस में मैं जानता हूँ मेरा एरिया का क्या कोड है, तो मैनुअली इस कोड को मैं यहाँ पे फिल कर देता हूँ, ठीक है। जो भी है area code, AO type, range code and AO number सब कुछ मैं दे दिया था। तो यहाँ पे जो मैं विंडो को ओपन किया था एरिया कोड को, ये मुझे आवश्यकता नहीं है। इस सिटी को मैं चूज सेलेक्ट किया के सिलेक्ट में क्लिक किया था तो वो हट चुका है, ठीक है। अभी देखो वो एरिया कोड हट चुका है, मैं मैनुअली एंटर किया था। उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना होगा। तो सबसे पहले proof of identity, proof of address and proof of date of birth, ये तीनों में आपको आधार कार्ड को चूज करना है। आधार कार्ड अलावा आज का डेट में पैन कार्ड नहीं बनता है, ठीक है। आधार कार्ड मैंडेटरी है।
तो तीनों में चूज करने के बाद यहाँ पे है अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर। यहाँ पे कस्टमर का फोटो मैनुअली दे सकते हो एंड सिग्नेचर भी दे सकते हो, जो कि पैन कार्ड में प्रिंट होकर आएगा। तो इसलिए ब्राउज करना है एंड सबसे पहले ही आपको फोटो सिग्नेचर को आपको क्रॉप करके रखना है, ठीक है। तो सबसे पहले फोटो एंड सेकेंड है सिग्नेचर अपलोड करना होगा। उसके बाद है अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स। यहाँ पे कोई भी 49 ए का फॉर्म नहीं चाहिए, सिर्फ कस्टमर का जो आधार कार्ड है बोथ साइड का, उसका एक पीडीएफ बनाना होगा 300 केबी के अंदर अंदर, उस पीडीएफ को यहाँ पे अपलोड करना होगा। UTI में जैसा कि 49 ए फॉर्म अपलोड करना होता है, यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। उसके नीचे है प्लेस एंड डेट, ये तो डेट तो रहेगा, प्लेस देना होगा एंड सबमिट करना होगा। तो आपको मैं दिखा देता हूँ किस तरह से फोटो एंड सिग्नेचर को अपलोड करना है। सबसे पहले ब्राउज में जाना होगा एंड आपका सिस्टम में पहले से आपको फोटो को क्रॉप करके रखना है। तो जो भी फोल्डर में कस्टमर का फोटो है सिंपल उसको सिलेक्ट करके ओपन करना है, तो वो फोटो यहाँ पे आ जाएगा। बट आपको यहाँ पे नीचे अपलोड का बटन है, सिंपल अपलोड करना होगा। अपलोड करोगे तो फोटो आ जाएगा। अगर फोटो करेक्शन करना है तो नीचे क्लियर का बटन है, फिर से क्लियर कर दो हट जाएगा, दोबारा आप इंसर्ट कर सकते हो। सेम चीज़ अपलोड सिग्नेचर में ब्राउज में करना है एंड सिस्टम में जहाँ पे कस्टमर का सिग्नेचर रखा था उस सिग्नेचर को यहाँ पे सिलेक्ट करके अपलोड करना है। तो मेरे केस में कस्टमर का सिग्नेचर नहीं है, वो थाम लगाया, ठीक है। उसके बाद है अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स, यहाँ पे भी ब्राउज करना होगा, ठीक है। ब्राउज करने के बाद कस्टमर का जो आधार कार्ड का फोटोकॉपी है 300 के बी के अंदर अंदर पीडीएफ, वो मैं ब्राउज करके मैं सिस्टम से वहाँ पे सिलेक्ट करके ओपन करूँगा एंड सेम प्रोसेस में अपलोड करूँगा, ठीक है। मैं सिलेक्ट किया था, अपलोड बटन में करना है क्लिक, तो अपलोड किया था। अगर एक से ज़्यादा अगर डॉक्यूमेंट्स है तो ऐड डॉक्यूमेंट्स कर सकते हो एंड दूसरा डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड कर सकते हो। तो मैं सब कुछ दे दिया था, अभी मुझे प्लेस का नाम देना बाकी होगा, बाकी है। तो मैं कस्टमर का जो प्लेस है वो मैं डाल दिया था और डेट तो ऑलरेडी प्री फिल्ड है। तो सब कुछ फिल करने के बाद मुझे करना है सबमिट। तो जब सबमिट करोगी तो नेक्स्ट पेज आ जाएगा, ठीक है, जहाँ पे कस्टमर का जो अभी तक जितना भी डिटेल्स फिल किया था सबका एक रिव्यू आ जाएगा। आपको यहाँ पे चेक करना होगा एंड सही है तो कंफर्म करना होगा। कंफर्म करोगी तो उसके बाद कस्टमर का डिटेल्स कोई भी आप एडिट नहीं कर सकते हो। कंफर्म करने के बाद यहाँ पे जो जो डिटेल्स डाला था आधार कार्ड के साथ बिल्कुल भी मैच होना चाहिए, फादर्स नेम अलावा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे को जो एडिट का बढ़ाने है, एडिट करोगी अगर कुछ गलत है तो सही करने के लिए, मेरे केस में कुछ भी गलत नहीं है, मुझे कंफर्म करना होगा। तो जब कंफर्म किया था तो ये एप्लीकेशन ऑलरेडी सबमिट हो जाएगा।
उसके बाद फाइनल जो स्टेप है ई साइन ऑथेंटिकेशन करना। तो दो ऑप्शन है, सबसे पहले है OTP based e sign and second है बायोमेट्रिक ई साइन। जिसका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वहाँ पे ओटीपी जाएगा तो ओटीपी ई साइन कर सकते हो। जिसका आधार में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है उसका फिंगरप्रिंट से आपका बायोमेट्रिक डिवाइस से उसको ई साइन करना होगा। तो मेरे केस में कस्टमर का आधार में मोबाइल नंबर लिंक है तो मैं ओटीपी में क्लिक किया था। उसके बाद यहाँ पे प्रोटीन का एक न्यू विंडो ओपन होगा ई के का। तो सबसे पहले यहाँ पे आधार नंबर जो है इस बॉक्स में आधार नंबर को फिल करना है। उसके पहले टर्म्स को यहाँ पे एक्सेप्ट भी कर देना है ऊपर बॉक्स में, ठीक है। तो कस्टमर का जो आधार नंबर है बिल्कुल आधार नंबर डालना होगा। यहाँ पे जो आई का बटन है आई में क्लिक करोगे तो आधार नंबर विजिबल होगा, ठीक है। उसके बाद ओटीपी करना है, सेंड ओटीपी, ठीक है। जब करोगे तो कस्टमर के आधार में जो भी मोबाइल नंबर स्टार्ट है वहाँ पे ओटीपी चला जाएगा। सिंपल ओटीपी को यहाँ पे फिल करना होगा। तो मैं कस्टमर से ओटीपी पूछ लिया था, उसके बाद ओटीपी डाल दिया था। देन वेरीफाई ओटीपी का बटन है, सिंपल वेरीफाई ओटीपी में आना है क्लिक। तो यही फाइनल स्टेप है, अगर वेरीफाई कर लेंगे तो ई साइन कंप्लीट हो जाएगा एंड एप्लीकेशन सबमिट सक्सेसफुल हो जाएगा। देखो e sign successful, now redirect to entire portal. तो इस प्रकार में आपको कुछ भी बैक नहीं करना है, आपका सक्सेसफुली हो चुका है। उसके ऑटोमेटिक ये रिडायरेक्ट कर देंगे होम पेज में, ठीक है। तो कस्टमर का जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आप दिया था एंड जो रजिस्टर्ड ईमेल आप दिया था वहाँ पे कस्टमर का एक्नॉलेजमेंट नंबर, रेफरेंस नंबर मिल जाएगा। जो रेफरेंस नंबर से आप NSDL पोर्टल में पैन कार्ड का स्टेटस चेक कर सकते हो, ठीक है, ट्रैक भी कर सकते हो जी पैन कार्ड बना हुआ या नहीं। तो बेसिकली यहाँ पे 3 से 5 वर्किंग डेज लगता है न्यू पैन कार्ड जनरेट होने में। जब पैन कार्ड जनरेट हो जाएगा तो रजिस्टर्ड मोबाइल में, रजिस्टर्ड ईमेल में उसका एक वर्चुअल ई कॉपी आ जाएगा, जिसको भी आप कस्टमर को प्रोवाइड कर सकते हो। अदरवाइज वो पैन कार्ड प्रिंट होकर कस्टमर का एड्रेस में बाई पोस्ट भी मिल जाएगा, जो कि डिपेंड करेगा कस्टमर का लोकेशन का ऊपर। कभी कभी वो 10 दिन से लेकर 3 वीक तक भी लग सकता है कस्टमर के एड्रेस में वो पैन कार्ड पहुंचाने में। तो डिपेंड करेगा कौन सा लोकेशन में कस्टमर का एड्रेस है, उसका पोस्ट ऑफिस का सर्विस कितना अच्छा है, उसके ऊपर डिपेंड करेगा कितना दिन में पैन कार्ड बनेगा, पैन कार्ड घर में आएगा। बट ये पैन कार्ड बेसिकली 3 से 5 वर्किंग डेज में मिल जाता है, जिसको आप कस्टमर को सर्व कर सकते हो, ठीक है। तो गाइस इस वीडियो में कंप्लीट बता दिया था किस तरह से एक NSDL का PSA पोर्टल के थ्रू आप NSDL में पैन कार्ड अप्लाई कर सकते हो एंड अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हो। Thank you so much, have a nice day.